नमस्कार, न्यूज पीआर में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं प्रीति। बिहार में कोरोना के मामलों में अचानक से एक सप्ताह में काफी बढ़ोतरी हुई। गुरुवार से पहले बिहार में एक भी कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का केसेस नहीं मिला था, लेकिन अब बिहार में कोरोना के वेरिएंट ओमिक्रॉन का पहला मरीज मिला है। गुरुवार से पहले अब तक स्वास्थ्य महकमे में थोड़ी राहत थी कि अभी तक बिहार में ओमिक्रॉन का एक भी केसेस नहीं सामने आया है, लेकिन अब एक केस सामने आने से पूरे के पूरे स्वास्थ्य विभाग में खलबली मच गई है। दरअसल आपको बता दें कि ये जो युवक है ये किदवईपुरी का रहने वाला है, यही ओमिक्रॉन संक्रमित हुआ है। इसके संक्रमित होने के बाद से काफी खलबली मच गई है। कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग बढ़ाई जा रही है कि कौन-कौन इसके संपर्क में आया है जिसे क्वारंटीन किया जाएगा। आपको बताते हैं कि बिहार में पहला ओमिक्रॉन का केसेस कैसे आया है। बता दें कि बिहार में ओमिक्रॉन की एंट्री कैसे हुई है। दरअसल बिहार में ओमिक्रॉन वेरिएंट का पहला मरीज गुरुवार को सामने आया। यह मरीज किदवईपुरी आईएएस कॉलोनी का रहने वाला है। स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक संजय कुमार सिंह ने आधिकारिक रूप से पुष्टि करते हुए बताया कि ओमिक्रॉन का पहला संक्रमित पटना में पाया गया है। उन्होंने बताया कि संक्रमित व्यक्ति का भाई विदेश से दिल्ली गया था। जांच में पता चला कि उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई। इसके कारण दिल्ली में ही रोक लिया गया है और इलाज शुरू कर दिया गया है। पटना में जो युवक ओमिक्रॉन संक्रमित मिला वह अपने भाई को रिसीव करने दिल्ली एयरपोर्ट पर गया था। आरटीपीसीआर में युवक की रिपोर्ट पॉजिटिव आई, जिसके बाद जीनोम सीक्वेंसिंग कराया गया। उसके बाद उसकी रिपोर्ट ओमिक्रॉन पॉजिटिव मिली। बड़ी बात यह है कि मरीज का सैंपल लेकर उसे पटना भेज दिया गया था। अब उनके संपर्क में आए लोगों की जांच की जाएगी। जो लोग पटना में उसके संपर्क में आए थे, साथ ही उसकी भी जांच होगी। आपको बता दें कि बिहार में अब ओमिक्रॉन का केस और कोरोना वायरस की मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए अब लोगों को एक ही सवाल परेशान कर रहा है, वह है सख्ती को लेकर। हालांकि अभी तक कोई सख्त गाइडलाइन सरकार की ओर से नहीं आई है, लेकिन जिस तरीके से नए केसेस सामने आ रहे हैं और ओमिक्रॉन की एंट्री हुई है तो माना जा रहा है विभागीय बैठक के बाद कड़े फैसले लिए जा सकते हैं। हालांकि स्वास्थ्य विभाग की ओर से अपील की जा रही है कि लोग मास्क पहने और फिजिकल डिस्टेंसिंग का भी पालन करें। आपको बता दें कि गुरुवार तक की रिपोर्ट कितनी है। दरअसल स्वस्थ हुए मरीजों की संख्या चौदह है। कोविड की जांच एक लाख बासठ हजार उनतालीस है। अब तक कुल सात लाख चौदह हजार तीन सौ आठ मरीज ठीक हो चुके हैं। एक्टिव मरीजों की संख्या तीन सौ तैंतीस है। रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव दो आठ प्रतिशत है। चौबीस घंटे में नए कोरोना वायरस के मरीज एक सौ बत्तीस मिले हैं। आपको बता दें कि इस ओमिक्रॉन के मरीज से मिलने के बाद पूरे के पूरे स्वास्थ्य महकमे में हड़कंप मच गया है। कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग बढ़ाई जा रही है ताकि इससे पता चल सके कि उस ओमिक्रॉन मरीज के संपर्क में कौन-कौन सा व्यक्ति आया है। हालांकि सरकार ने अभी कोई गाइडलाइन जारी नहीं की है, लेकिन संभावनाएं बहुत है क्योंकि बिहार अभी तक ओमिक्रॉन से अछूता था, लेकिन अब इसे भी ओमिक्रॉन ने दस्तक दे दी है बिहार में, तो अब सरकार कोई सख्त गाइडलाइन ला सकती है। इस खबर में इतना ही। आप बने रहे न्यूज़ पीआर के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। धन्यवाद।